Hello guys, welcome to my Clever Books. तो ये है मुहावरे एवं पारिभाषिक शब्दावली का सेट 7। तो पहला जो मुहावरा है आज वो है अंगारों पर पैर रखना। अंगारों पर पैर रखना का अर्थ होता है जोखिम मोल लेना, और इसका वाक्य होगा व्यापार में संभल कर चलना, अंगारों पर पैर मत रखना। ठीक है। फिर है अंगारों पर लोटना। अंगारों पर लोटना जो होता है उसका अर्थ है रोष और डाह के मारे कुढ़ना। हम जब किसी पर्सन से जेलस फील करते हैं या उससे रोष रखते हैं तो उसको इन्होंने कहा है अंगारों पर लोटना। तो इसका वाक्य होगा राम की उन्नति देख देखकर उसका मित्र गोविंद अंगारों पर लोटता है। फिर है अंगूठा दिखाना। अंगूठा दिखाना का मतलब होता है कि समय पर इनकार कर देना। जब आप किसी से हेल्प एक्सपेक्ट कर रहे हैं और वो आपको हेल्प नहीं करता जब आप चाह रहे हैं, तो उसको कहते हैं अंगूठा दिखाना। आ, इसका वाक्य में प्रयोग होगा रहीम ने मेरी सहायता करने का वादा किया था, पर कल जब मैं उसके पास गया तो उसने अंगूठा दिखा दिया, मतलब उसने मना कर दिया हेल्प करने से। फिर है अंगूठी का नगीना। अंगूठी का नगीला नगीना मतलब जो कोई चीज़ बहुत अच्छी दिखती है या अच्छी लगती है तो उसको अक्सर अंगूठी का नगीना कहा जाता है। इसका अर्थ होता है सजीला और सुंदर। इसका वाक्य होगा दूल्हा बना था अंगूठी का नगीना, मतलब कोई दूल्हा जो है वो बिल्कुल अंगूठी के नगीने की तरह लग रहा था, मतलब सजीला और सुंदर। अब हम लोग देखेंगे 10 पारिभाषिक शब्दावली। पहला जो है वो है एडवर्टाइजमेंट या विज्ञापन। एडवर्टाइजमेंट को कहा जाता है विज्ञापन। फिर है एडवाइस। एडवाइस का मतलब होता है परामर्श, सलाह या सूचना। फिर है एडवाइस नोट। एडवाइस नोट जो है उसका अर्थ होता है सूचना पत्र या संज्ञापन पत्र। फिर है एडवाइजरी। एडवाइजरी का मतलब होता है सलाहकार। एडवाइजरी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, और एडवाइजरी काउंसिल जिसका अर्थ होता है सलाहकार परिषद, ये दोनों ही वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर है एडवोकेट। एडवोकेट का अर्थ होता है अधिवक्ता या एडवोकेट पक्ष। अधिवक्ता को क्या कहा जाता है? एडवोकेट या एडवोकेट पक्ष समर्थक। ठीक है। फिर है अफेयर्स। अफेयर्स है यहाँ पर, ठीक है, A double F A I R S. तो अफेयर्स का अर्थ होता है कार्य या फिर मामले। फिर है एफिडेविट। एफिडेविट का मतलब होता है शपथ पत्र या फिर हलफनामा। फिर है अफिलिएट, इसका मतलब होता है संबद्ध करना। फिर है अफर्मेटिव। अफर्मेटिव का मतलब होता है सकारात्मक। तो यहाँ पर ये वीडियो ख़त्म होता है। अगर आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.